Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
Radio Khanchi 90.4 FM, हम सब का रेडियो। मैं मोहित कुमार लाल, सहायक प्राध्यापक, SS memorial college, Kanke road, Ranchi. आज आप लोगों के सामने उपस्थित हुआ हूँ सूफी आंदोलन के विषय में बताने हेतु। यह बीए सेमेस्टर थ्री के छात्रों के लिए उपयोगी है। इसके साथ साथ एमए में जिन छात्रों ने मेडिवल इंडिया स्पेशल पेपर लिया है, उनके लिए भी यह उपयोगी है। यह, यहाँ मैं यह बताऊंगा कि सूफी का अर्थ क्या होता है, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, इसके सिद्धांत क्या थे, इसके प्रभाव क्या हुए। मैं प्रारंभ करने के पूर्व उन संदर्भ पुस्तकों का नाम बता देता हूँ जिसे आप देख सकते हैं। ये किताबें हैं डॉक्टर इम्तियाज़ अहमद द्वारा लिखी गई मध्यकालीन भारत का सर्वेक्षण, जेल मेहता का मध्यकालीन भारत एक संस्कृति, इसी तरह हरिश्चंद्र वर्मा की पुस्तक जो दो खंडों में है, आप देख सकते हैं। इसके अतिरिक्त आप एल श्रीवास्तव की पुस्तक मध्यकालीन भारत भी देख सकते हैं। इन पुस्तकों में सूफीवाद की अच्छी व्याख्या प्रस्तुत की गई है। सूफीवाद यह शब्द इस्लाम की एक ऐसी शाखा के विषय में प्रयोग किया जाता है जो उदार, रहस्यमय और संश्लेषणात्मक विचारधारा को प्रस्तुत करता है। वस्तुतः प्रत्येक धर्म में एक रहस्यवादी धारा होती है जो भक्ति के द्वारा अपने ईश्वर को पाना चाहती है। सूफी शब्द का का अर्थ क्या है, यह शब्द कैसे निकला, इसके विषय में इतिहासकारों में व्यापक मतभेद है। कुछ इसे सफ़ा से जोड़ते हैं जिसका अर्थ होता है पवित्रता। कुछ इसे साफ साफ से जोड़ते हैं जिसका अर्थ होता है पंक्तिबद्ध। कुछ इसे इसे सोफिस्टों से जोड़ते हैं। सोफिस्ट प्राचीन यूनान के वे दार्शनिक थे जो घूम घूम कर अपने विचारों का प्रचार करते थे। किंतु डॉक्टर इम्तियाज़ अहमद का मत है कि यह शब्द सूप से निकला है। सूप का अर्थ होता है ऊनी वस्त्र। वस्तुतः सूफी संत ऊनी वस्त्र एक लबादे के रूप में जो होता था को धारण करते थे। यह विचार आठ सातवीं सदी से के आसपास खुरासान और ईरान में विकसित हुआ। शाह वलीउल्लाह का विचार है कि सूफी आंदोलन के इतिहास को चार भागों में बांटा जा सकता है। सातवीं से नौवीं सदी, नौवीं से ग्यारहवीं सदी का पूर्वार्ध, ग्यारहवीं सदी से बारहवीं सदी और बारहवीं सदी के बाद का काल।
भारत में सूफी विचार मोहम्मद गजनी के समकालीन आया। ये भारत में इस्लाम का एक उदार चेहरा था। शासकों द्वारा जो शासन करते थे के से यह अलग थे। ये लोग भारत के विभिन्न भागों में बसे। इन्होंने अपने प्रेम द्वारा, भक्ति द्वारा अपने विचारों का प्रचार किया और इससे आम भारतीय काफ़ी प्रभावित हुए। कई निम्न वर्गीय हिंदू जिनके बीच जाकर ये बसे थे, उन्होंने स्वेच्छा से इस्लाम स्वीकार कर लिया। इस तरह यह कहा जा सकता है कि यह इस्लाम का उदार चेहरा था। इनके मुख्य सिद्धांतों में था, वे ईश्वर को प्रेमी की दृष्टि से देखते थे। वे ईश्वर के से प्रति प्रेम को महत्व देते थे। इनके खानगाहों में संगीत के माध्यम से ईश्वर की आराधना की जाती थी। ये एक ऐसे विचार का प्रचार करते थे जिसमें शरिया और कुरान हदीस आवश्यक नहीं था। ये यह अल्लाह को तो मानते थे, इसमें कोई दो मत नहीं। इसी कारण यह कहा जाता है कि जो प्रसिद्ध अरबी विद्वान अल गजालवी ने इसे इस्लाम की ही एक शाखा माना। उन्होंने कहा कि कुरान में ही शरीयत और सूफी दर्शन दोनों के गुंजाइश हैं और उसके बाद से ही इसे इस्लाम का तीसरा स्वरूप मान लिया गया। शिया सुन्नी के अतिरिक्त सूफी भी एक विचारधारा के रूप में स्वीकार कर लिया गया। जिस समय ये भारत में आए, उस समय हिंदू धर्म में भक्ति आंदोलन अपने शिखर पर था। अतः यह माना जाता है कि ये भक्ति आंदोलन से भी प्रभावित थे। विशेषकर इतिहासकार ताराचंद का मत है कि सूफी मत पर भक्ति आंदोलन का प्रभाव पड़ा था। इस दर्शन में जिस तरह से भक्ति संतों ने अपने भजनों द्वारा ईश्वर को पाने की बात कही, इन्होंने भी अपने नातिया कव्वाली द्वारा ईश्वर को पाने की बात कही। ये भी प्रेम में विश्वास करते थे और यह मानते थे कि ईश्वर को संगीत के माध्यम से प्रसन्न किया जा सकता है। इनके सिद्धांत में कुरान के प्रति निष्ठा थी, किंतु ये उन परंपराओं को नहीं मानते थे जो शरिया में दिए गए हैं। ये उदार थे और संश्लेषणात्मक थे। इनमें भी भक्ति संतों की तरह गुरु शिष्य परंपरा देखी जा सकती है। गुरु को पीर और इनके शिष्यों को मुरीद कहा जाता था। ये सिलसिला के रूप में भारत में संगठित हुए थे। इस्लामी दार्शनिकों के अनुसार कुल बहत्तर सिलसिलाओं का उल्लेख मिलता है, किंतु अबुल फजल ने अपनी पुस्तक आईने अकबरी में कुल चौदह सिलसिलों का उल्लेख किया है। इनमें भारत में चिश्ती सर्वाधिक लोकप्रिय थे। इसके अतिरिक्त सुहरावर्दी, कादरी, सतारी और नक्शबंदी ये पांच लोकप्रिय शाखाएं थीं। प्रारंभिक काल में सुहरावर्दी और चिश्ती का बोलबाला था। सुहरावर्दी का के संस्थापक भारत में बुरहानुद्दीन जकरिया थे, जिन्होंने मुल्तान में अपना आश्रम बनाया। इनकी लोकप्रियता भी उत्तर पश्चिम भारत में ही थी, किंतु इसकी एक शाखा जिसे फिरदौस कहा गया है, बिहार में लोकप्रिय हुई। चिश्ती संप्रदाय सर्वाधिक लोकप्रिय था। इसके संस्थापक मोइनुद्दीन चिश्ती ने अजमेर में अपना दरगाह बनाया। इस इनके शिष्यों में बख्तियार काकी, बाबा फरीद, निज़ामुद्दीन औलिया, केसुद्दीन राज आदि प्रमुख थे। इन्होंने सारे देश में सूफी मत को लोकप्रिय बनाया। सतारी और कादरी बाद में भारत में लोकप्रिय हुए। नक्शबंदियों का प्रारंभ तो मुगल काल में हुआ, जो ज़्यादा ही कट्टरवादी थे। नक्शबंदियों में सबसे लोकप्रिय संत अहमद सरहिंदी थे। इसी प्रकार सतारियों में सबसे लोकप्रिय मियाँ मियाँ मीर थे, जो पंजाब में रहते थे। उनके बारे में कहा जाता है कि वे दारा शिकोह को के गुरु थे। अब अकबर स्वयं चिश्ती संप्रदाय से प्रभावित था और सलीम चिश्ती के आशीर्वाद से ही उसे पुत्र प्राप्त हुआ, अतः उसने अपने पुत्र का नाम सलीम ही रखा था। इनका प्रभाव भारतीय समाज पर व्यापक रूप से पड़ा। इन्होंने हिंदू मुस्लिमों को एक दूसरे के निकट लाया। जो कट्टरता शासकों के द्वारा लाई गई थी, उसे कम करने में इनका योगदान रहा। इन्होंने गरीबों की सेवा की और निम्न मध्यवर्ग निम्न हिंदुओं को अपनी ओर आकर्षित किया। इनके प्रभाव से निम्न हिंदू स्वेच्छा से मुसलमान बन गए। इन्होंने संगीत को भी लोकप्रिय बनाया। भारत में कव्वाली का प्रारंभ इन्हीं दरगाहों में हुआ। इसी प्रकार उर्दू के विकास में भी इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। मलिक मोहम्मद जय सिंह, जिन्होंने पद्मावत की रचना की, वे भी एक सूफी संत ही थे। इस प्रकार सूफियों का काफ़ी प्रभाव हुआ। यह प्रभाव आज भी देखा जा सकता है। आज भी हम देखते हैं कि सूफी मज़ारों के दरगाह में मुसलमानों के साथ साथ हिंदुओं का भी व्यापक आगमन होता है। वे भी चद्दर चढ़ाकर अपनी भक्ति को प्रदर्शित करते हैं। इस प्रकार सूफी संत और भक्ति संतों ने मध्यकाल में धार्मिक सौहार्द और उदारता को भारतीय समाज में फैलाने में महत्वपूर्ण योगदान किया। धन्यवाद।